नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग इतिहास के प्राचीन भारत पर विदेशी हमले के बारे में पढ़ेंगे। वो जब हम लोग पिछली वीडियो में चर्चा किए थे मगध साम्राज्य का निर्माण कैसे हुआ था और मगध साम्राज्य पर कौन-कौन वंश के राजाओं ने राज किया था, उनमें से सबसे पहले जो था वो हर्यक वंश था, उसके बाद शिशुनाग वंश था और उसके बाद फिर आए नंद वंश। और नंद वंश को ख़त्म करने के लिए चंद्रगुप्त मौर्य और चाणक्य ने मिलकर के ख़त्म करना चाहा। तो चाणक्य उनको क्यों ख़त्म करना चाहा उसके बारे में हम एक कहानी टाइप से बताए थे आप लोगों को। उनमें से सबसे खास रीजन था सिकंदर भारत आया था। उस समय सिकंदर जो था पूरा पूरा विश्व का सबसे ताकतवर राजा था और वो मगध साम्राज्य पर हमला करने के लिए आया रहा था। तभी उनको चाणक्य जो थे उस समय के तक्षशिला तक्षशिला एक पाकिस्तान का जगह है, वहाँ पे वो अध्यापक के रूप में पढ़ा रहे थे एक विद्यालय में। तो उनको पता चल गया कि यह सिकंदर आ रहा है और आगे चल करके मगध साम्राज्य के बहुत बड़ा खतरा है। तो इसीलिए चाणक्य ने नंद वंश जिसमें उसमें राज कर रहा था धनानंद, उसको चेतावनी देने के लिए आए, लेकिन वो माना ही नहीं। और मान नहीं मानने के कारण वो उन्होंने इसको बहुत मतलब लाइटली लिया। तो चाणक्य ने उसी समय इनको ख़त्म करने को सोचा। तो धनत धनानंद को ख़त्म करने से पहले इन्होंने सिकंदर से लड़ने के लिए सोचा। तो सिकंदर से लड़ने के लिए क्या किया इन्होंने, तो एक चंद्रगुप्त मौर्य चंद्रगुप्त मौर्य नाम के वो जो राजा थे वो उनको बचपन से ही लेके गए थे। तो वो सिकंदर के फौज में उस बच्चा को मिला दिए और मिला करके यह अफवाह फैला दिया ना कि जो मगध साम्राज्य है वो देवी देवताओं का जगह है, जिसके कारण वहाँ पे जो भी जाएगा सैनिक, विदेशी सैनिक, वो मर जाएगा, वहाँ पे बहुत बीमारी होता है। और क्या करते थे ना चंद्रगुप्त मौर्य, सभी के सैनिक के जो खाना होता है उसमें जहर मिला देते थे, तो किसी को ऐसा जहर देते थे जिससे बीमारी फैल जाए। तो इस तरह के काम होता था ना, तो उन लोगों में एक खौफ फैल गया कि सच में उधर जाएंगे तो देवी देवताओं को भंडारण है, जिसके कारण बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगा। तो पूरा जो सिकंदर का फौज था उस समय का सबसे बड़ी सेना था। तो क्या किया ना, सब राजा को डायरेक्ट मना कर दिया कि हम लोग आगे नहीं जाएंगे। तो वहाँ जाने से पहले हम लोग ये जानते हैं कि विदेशी हमले कौन कौन आए थे उस समय। उस समय मगध साम्राज्य था, सोलह महाजनपद था। तो सोलह महाजनपदों में जो पंजाब साइड पाकिस्तान साइड में थे उन लोगों पर सबसे पहले हमले हुआ। तक्षशिला उस समय पाकिस्तान जो है उस समय तक्षशिला था। उसके बाद पंजाब जो है, पंजाब को अवंती बोलते हैं। तो ये सब साम्राज्य थे। तो देखते हैं सबसे पहली बार कौन आया था। तो प्राचीन भारत पर विदेशी हमले में सबसे पहले हखमनी हमले आए थे। हखमनी लोग जो ईरानी लोग को बोलते हैं, हखमनी लोग, इनमें ईरानी लोग हैं। हखमनी हमले में सबसे जो संस्थापक था वो था साइरस द्वितीय, इसका नाम था साइरस द्वितीय, ये एक ईरानी राजा था। ये सबसे पहली बार सिंध पर हमला किया। जो अभी देख रहे हैं पाकिस्तान और अफगानिस्तान का एरिया, वो पहले सिंध एरिया कहलाता था। तो ये साइरस द्वितीय जो था वो सबसे पहले हमला किया, लेकिन ये हार गया। उस समय के जो भी राजा होंगे वो उनसे लड़ाई हुआ, लेकिन वो हार गए, वो सफल नहीं रहा। दूसरी बार आए उसका राजा, उसका बेटा ही दारा द्वितीय, जो ये भी ईरानी ही था, तो उसका बेटा है तो रानी होगा ही, वो भारत पर सफल हमला कर पाया। ये जो आया उसका बेटा वो एकदम पूरा तैयारी के साथ आया और वो जीत गया। उस समय सिंध प्रांत पर ही जीत गया, जो गंधार नाम था। सिंध प्रांत में एक राजा राज करता था, उसका नाम था गंधार। तो गंधार अभी जो है, अभी वो एक स्थान था गंधार, वो अभी वर्तमान में अफगानिस्तान कहलाता है।
उसके बाद दारा वन के जो बेटा है उसका नाम है जेराक्सिस, ये भी अपनी सेना में भारतीयों को रखने के लिए पहला राजा था। मतलब क्या हुआ ना कि जो भी आता था विदेशी हमला ना, वो सिर्फ अपना सेना में अपना ही घर के लोग, अपने ही देश के लोगों को रखता था। लेकिन जो ये दारा वन है, दारा वन का बेटा जो हुआ जिसका नाम था जेराक्सिस, ये अपने सेना में जो वहाँ के स्थानीय लोग थे, अफगानिस्तान के जो स्थानीय लोग थे, उसको भी अपना सेना में मिला लिया। तो ये था जेरक्स, ये था ईरानी लोगों के हमले, इतना ही तक रहे, इसके आगे फिर ये बढ़ नहीं पाए। इसके बाद फिर इन लोग भी किसी कारण बस हार गए और फिर इन लोग फिर भारतीय पर कब्जा हो गया, मतलब भारत के राजा लोग वहाँ पे कब्जा करने लगे। और दूसरा जो हमला हुआ उसी समय जिसमें मगध साम्राज्य बना हुआ था, उस समय दूसरा हमला हुआ ग्रीक हमले, जो सिकंदर था इसका राजा। और सिकंदर की कहानी तो आप समझ ही रहे हैं, बहुत बड़ी कहानी, तो उसको इतिहास का सबसे बड़ा, उस समय के सबसे बड़ा राजा कहलाता था तो सिकंदर, क्योंकि ये इसका सपना था पूरा विश्व पर कब्जा करना, पूरा पृथ्वी पर कब्जा करना। तो ये यह यूनान के रहने वाला था, वहाँ से लड़ते हुए आया और सभी ईरान, इराक, जो भी उधर बीच में जो भी देश पड़े सबको जीतते हुए आया। और फिर अफगानिस्तान और पाकिस्तान उस समय इंडिया ही कहलाता था, भारत ही कहलाता था, तो उस पर भी हमला किया, उस पर भी जीता। फिर आया भारत में जो जम्मू कश्मीर एरिया है, पंजाब वाला एरिया है, उधर आया। तो क्या हुआ देखते हैं इसके बारे में कैसे कैसे हुआ। तो सिकंदर है ये खैबर दर्रे पास होकर के भारत आया। खैबर दर्रे क्या है? खैबर दर्रे किसी तरह का नदी से बना हुआ दर्रा होगा जो वर्तमान पाकिस्तान में है। ग्रीक लेखक इसके साथ जो सिकंदर आया तो इसके साथ पूरा सेना के साथ साथ मंत्री भी रहते थे, लेखक भी रहते थे। उस समय के इतिहासकार लोग लिखते थे कि हम लोग इस देश में गए तो ऐसा ऐसा देखे, तो उसी उसी के द्वारा जो लिखे गए हैं ना, उसी से आज पता चलता है कि उस समय क्या हुआ होगा। तो ग्रीक लेखक थे, उस उसमें से तीन गो जो तीन है वो सबसे मुख्य मुख्य है, निर्याकस है पहला, दूसरा है आने सिक्रिटिस है और तीसरा है अरिस्टोबुल्डस। ये यूनान नाम है, थोड़ा टेढ़ा नाम है लेकिन याद याद करना ही पड़ेगा, बहुत बार एग्जाम में पूछ देता है। इसके बाद सिकंदर जो था वो कहाँ के था? मेसोपोटामिया जो यूनान में है। इसके बाद ये पहला युद्ध लड़ा, भारत में आया। उसके पहले तो बहुत जगह ये जीत चुका था, उस समय जितना भी विश्व का सबसे बड़ी फौज रखे हुआ था, तो जो भी बीच में रास्ता में जो भी देश आए सबको जीतते हुए आ रहा था। तो आया तो अफगानिस्तान जीता। उसके बाद क्या हुआ कि पाकिस्तान के एरिया में तक्षशिला नाम के एक राजा था, जो सिंध भी उसको बोलते हैं। तो ये पहला युद्ध भारत में लड़ा तक्षशिला के साथ, लेकिन ये लड़ा नहीं। तक्षशिला का राजा था आम्भी, इन्होंने सीधा सरेंडर कर दिया बिना युद्ध किए हुए, क्योंकि ये जान रहा था इतना बड़ा सेना के सामने हम टिकेंगे नहीं, तो इसलिए सरेंडर कर दिया और तक्षशिला पर कब्जा किसका हो गया? सिकंदर का। अब आगे बढ़ता है, आगे बढ़ने के बाद पंजाब के राजा है पोरस, उससे लड़ाई होगा। इसका कहानियाँ बहुत ज़्यादा सुनाई जाती है। क्यों सुनाई जाती है? क्योंकि पोरस जो है वो कम सेना लेकर के सिकंदर के सेना के साथ बहुत ही बहादुरी के साथ उसे लड़ा और बहुत दिन तक लड़ा, मतलब पाँच छः महीना तक। और इसी बहादुरी से सिकंदर प्रभावित हो गया कि इतना ज़्यादा कम सेना रह करके इतना ज़्यादा बहादुर कैसे हो सकता है। और इसे प्रभावित होकर के उससे दोस्ती बना लिया और दोस्ती बना करके जो भी जीता, मतलब पोरस तो हार ही जाता है पाँच छः महीना बाद, लेकिन जो भी सिकंदर जीतता है सब पोरस को दे देता है और दोस्त बना लेता है। और ठीक उसी समय सिकंदर दो नगर को बसाता है, एक अपना घोड़ा के याद में, उस समय मर जाता है उसका घोड़ा युद्ध में, तो एक घोड़ा के याद में और एक जीत की खुशी में, पोरस से जीत जाता है उसकी खुशी में। उसके बारे में आगे हम चर्चा करेंगे।
अब हम लोग जानेंगे कुछ बेसिक पॉइंट सिकंदर और पोरस के युद्ध के बारे में। यहाँ पे लड़ाई हुआ सिकंदर वर्सेस पोरस के साथ। ये हुआ था उस समय जब भारत भारत पर आया था सिकंदर। इसके आगे मगध साम्राज्य में नहीं बढ़ पाया था क्योंकि चाणक्य ने बहुत ज़्यादा सैनिक में अफवाह फैला दिया था और सीधे मना कर दिया। और ये पोरस के साथ आखिरी लड़ाई लड़ा भारत में और ये उससे दोस्ती किया और सारे राज वापस कर करके ये फिर वापस चला जाता है। तो मुख्य मुख्य पॉइंट जानेंगे इसके बारे में। ये जो युद्ध हुआ था सिकंदर वर्सेस पोरस का, वो झेलम नदी के किनारे में हुआ था। मतलब कि जो भी लड़ाई पहले होता था वो तो नदी के किनारे या कोई मैदानी क्षेत्र में ही होता था। तो झेलम, जिसको हाइडेस्पिस के नाम से भी जानते हैं, का युद्ध हुआ था। काफ़ी महीनों तक चला, पाँच छः महीना जो भी चले, काफ़ी महीनों तक चला। सिकंदर इसमें विजय होता है, ये तो होना ही था क्योंकि बहुत बड़ा फौज था, इसके बाद छोटी टुकड़ी थी, तो विजय तो होना ही था। लेकिन बहादुरी से लड़ा पोरस। पोरस से प्रभावित होकर बनाया दोस्त। बहादुरी से लड़ने के कारण सिकंदर उसको दोस्त बनाता है और जीते हुए राज्य को किया वापस। जो भी जीतता है उस समय इसको वापस कर देता है। अब ये सिकंदर यहाँ पे कुछ दिन तक रहता है और दो जीतने के बाद पोरस के साथ रहता है और दो नए नगर की स्थापना करता है। उस समय मतलब कि नगर की स्थापना करना एक कॉमन बात था क्योंकि आदमी कम था और रहने का सब जैसे तैसे रहते थे। तो एक आजकल जो भी प्रोजेक्ट बनता है ना कि ये इतना बड़ा प्रोजेक्ट इतना करोड़ का आया है, यहाँ पे पूरा झोपड़ी का हटा करके पूरा बिल्डिंग खड़ा कर दिया जाता है। तो उस समय से ये नगर बसाया जाता था। तो दो नगर, एक नगर है निकाया और दूसरा है बाउकैफला। निकाया या जीत की खुशी में बसाता है कि हम जीत गए, इसके खुशी में एक नगर बसाते हैं, तो निकाया बसाया। और बाउकैफला जो है ये नगर बसाता है सिकंदर की घोड़ा का याद में। उसमें ये युद्ध कर रहा था तो इसका घोड़ा बहुत ही खतरनाक था, इसका दम इतना वफादार था कि जो बोल दे वो सुन लेता था। आजकल के घोड़ा <laughs> लोग क्या होता है ना कि उसको पट्टी लगाया जाता है फिर भी वो नहीं सुनता है, कोई इधर चल जाता है तो कोई उधर चल जाता है। तो ये ऐसा नहीं था, ये सिकंदर का इतना ज़्यादा वफादार था कि ये जो बोलता था सो सुनता था, इसमें इसका इतना ज़्यादा वफादार था, इसीलिए उसका याद में ये बाउकैफला बाउकैफला नाम के नगर बसाया है। अब क्या हुआ कि चाणक्य द्वारा सैनिक में अफवाह फैलाया, जिसके कारण वो कोई आगे बढ़े नहीं, तो उसके बाद वो घूरने लगा और वहाँ से वो वापस लौट जाता है सिकंदर। अब देखेंगे सिकंदर वापस जाता है तभी 323 बीसी में 33 वर्ष की आयु में इसका मृत्यु हो जाता है। किसी कारण किसी कारणवश का बीमार हो जाता है। ये बीमार होने का खास रीज़न ये भी बताया जाता है कि भारत में ये इसका जो सिकंदर के गुरु था जिसका नाम था अरस्तु, वो बोला था कि भारत जाना तो वहाँ से एक संत को लेकर के आना। लेकिन वो संत के जब संत के पास ढूंढने लगा, संत के पास गया तो संत और इसके बीच में बहुत ज़्यादा वार्तालाप चला। वार्तालाप क्या था ना कि ये बोलता था कि चलो मेरे साथ, लेकिन संत तो संत होता है, वो अपना गुण ज्ञान से बहुत ज़्यादा भरपूर रहता है, तो और जाने से सीधा मना कर दिया। तो सिकंदर अपना राजा का प्रकोप दिखाने लगा कि हम दुनिया के सबसे ज़्यादा ताकतवर राजा है। तो उन्होंने क्या वार्तालाप चला उन लोग दोनों में क्या ना कि तुम मान लिया जाए, सिकंदर से ये जो संत था वो बोला कि मान लिया जाए कि तुम किसी रेगिस्तान में फंसे हो और एक गिलास पानी की तुम्हें ज़रूरत है और वो पानी मेरे पास है, तो उस पानी के लेने के लिए तुम क्या दे सकते हो? ये संत ने पूछा सिकंदर से। सिकंदर बोला मैं आधा राजपाट दे दूंगा। तो संत ने बोला हम वो भी नहीं, मतलब उतना देने के बाद भी हम एक गिलास पानी नहीं दे तो, तो पूरा राजपाट दे देंगे, जो मांगेगा से दे देंगे। तो उसी समय बोलता है संत कि देख सिकंदर, जिस राजपाट का तुम तुम घमंड कर रहे हो ना, उसका कीमत एक गिलास के पानी के बराबर है, इसीलिए ज़्यादा घमंड मत करो। और ये सोच में उस सोच में पड़ गया और तभी से सोच में पड़ करके इतना भयानक बीमार पड़ा कि जब वो मरने लगा था तब बोला था कि मेरा हाथ सबको दिखाना कि हम दुनिया में आए थे खाली हाथ तो खाली हाथ जा रहे हैं। और दूसरी बोला था कि धन दौलत की कोई अहमियत नहीं होता है, हम जिस रास्ता से मेरा लाश जाएगा उस पर सिर्फ सिर्फ सोना बिछाना, सोना छिटते जाना। तो इससे यह पता चलता है कि मतलब उससे बहुत ज़्यादा प्रभावित होकर के वो बीमार पड़ा और उसका मृत्यु हो जाता है। 323 बीसी में जब भारत से लौट रहा था, 33 वर्ष की आयु में मृत्यु होता है। यह इराक मृत्यु जहाँ हुआ वो इराक लौटते समय इराक तक पहुँचा। इराक है उसका एक जगह है बेबी बेबीलोन नाम के, वहीं पे इसका मृत्यु हो जाता है। इसके आगे वाले वीडियो में हम थोड़ा सा जैन धर्म और बौद्ध धर्म के बारे में जानेंगे। उसी समय जैन धर्म और बौद्ध धर्म का विकसित हुआ था, तो उसके बारे में जानना जरूरी है कि इनका कौन कौन क्या क्या होता है, सब जानेंगे कल।